नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम डिटेल में कवर करेंगे gg vs cs dream11, यानी कि दोस्तों गल ग्लेडिएटर्स वर्सेस कोलंबो स्टार्स की टीमों के बीच जो lanka premier league 2022 का मैच खेला जाएगा उसके बारे में। तो सबसे पहले दोस्तों दोनों टीमों में कंपैरिजन करोगे तो यहाँ पे देखिए मेरे को गैल ग्लेडिएटर्स का जो team है ना इस वाले मैच में थोड़ा सा ज़्यादा फेवरेट लग रहा है, क्योंकि इनके टॉप ऑर्डर के बैट्समैन अच्छी फॉर्म में और इनके पास क्वालिटी पेस अटैक भी अवेलेबल है। उस कंडीशन में हो सकता है इस वाले मैच में मेरे ख्याल से विन करना चाहिए गैल ग्लेडिएटर्स का team. तो इस team को मैं यहाँ से थोड़ा सा फेवर करके अपना team क्रिएट करने वाला हूँ। अगर आपको दोनों बैलेंस साइड लगती हैं तो आप दोनों टीमों की तरफ से एक बैलेंस team भी बना सकते हो। कौन से प्लेयर इंपॉर्टेंट रहेंगे स्मॉल लीग के लिए, किस प्लेयर को as a trump card grand league में ट्राई कर सकते हो, पूरा एनालिसिस इस वीडियो मिलेगा। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात दोस्तों कि फाइनल team आपको मिलेगा टेलीग्राम में। ये अपना टेलीग्राम भाई यहाँ पे ज्वाइन करने के लिए करना क्या है कि सीधा नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, जहाँ पे आपको एक लिंक मिलेगा ब्लू कलर का, उस लिंक पे क्लिक करके टेलीग्राम से ज्वाइन कर लीजिएगा। या फिर दोस्तों सबसे ऊपर जो पिंड कमेंट रहेगा वहाँ पर भी मैं लिंक डाल देता हूँ टेलीग्राम का, वहाँ से भी आप डायरेक्टली ज्वाइन कर सकते हो। सारा कुछ फाइनल अपडेट आपको यहाँ पे मिल जाएगा, तो ज्वाइन कर लीजिएगा भाई। एनालिसिस सेक्शन में आते हैं तो ट्वेल्थ lanka premier league का ये मैच 2022 का मैच रहेगा और शाम के सात बजकर तीस मिनट पे पहले इंटरनेशनल स्टेडियम। पिच रिपोर्ट की बात करते हैं पहले की, तो देखिए रिसेंट में जो यहाँ पे इस सीजन में जो चार पांच मैचेज यहाँ पे खेले गए वो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहे होंगे, ये पांचों मैच। यहाँ पे देखिए एक चीज़ कॉमन देखने को मिली है कि रन स्कोरिंग सेकंड इनिंग में बैटिंग करने वाली team से चेज नहीं हो पा रहा है। हालांकि सेकंड इनिंग में ड्यू फैक्टर भी आता है क्योंकि नाइट वाला मैच रहता ही है, लेकिन फिर भी सेकंड इनिंग में बैटिंग करने वाली team काफ़ी सारी विकटें गंवा रही हैं और उनको चेज और जो सेकंड बैटिंग करने वाली team है वो चेज नहीं कर पाई। यहाँ पे देख सकते हो एक सौ बहत्तर ही कर पाई थी, यहाँ पे एक सौ इकतालीस कर पाई थी, यहाँ पे एक सौ नवासी, यहाँ पर देखो तो एक सौ उनचास। इस वाले मैच में जो फर्स्ट नंबर मैच इस पिच पे हुआ था वो यहाँ पे चेज डाउन कर लिया गया था भाई, ठीक है। तो थोड़ा सा कन्फ्यूजन है यहाँ पे दोस्तों सेकंड इनिंग में। यहाँ पे देखिए ड्यू फैक्टर भी आ रहा है लेकिन फिर भी चेज नहीं हो पा रहा है, तो कहीं ना कहीं जो टॉप ऑर्डर के बैट्समैन है वो अच्छी फॉर्म में नहीं है, या तो फिर सेकंड इनिंग में बैटिंग करने वाली जो team है उनके, या फिर दोस्तों जो टीमें फर्स्ट इनिंग में बैटिंग करती हैं वो थोड़ा सा फ्रीली खेलती हैं, इसीलिए यहाँ पे अच्छा रन स्कोरिंग फर्स्ट इनिंग में बैटिंग करने वाली team सेट कर रही है। तो मान के चलो फर्स्ट इनिंग में थोड़ी सी विकटें आपको कम गिरती हुई दिख सकती हैं सेकंड इनिंग के कंपैरिजन में, लेकिन एक चीज़ यहाँ पे देखने को मिली है कि दोनों इनिंग्स का मिला के ना हर मैच में तेरह से तेरह विकेटों के लगभग आपको गिरती हुई दिखे हैं भैया। यहाँ पे देखिए आठ और पाँच तेरह विकेट गिरी, यहाँ पर सात और छः तेरह गिरी, यहाँ पर आठ और चार बारह, यहाँ पर देखोगे तो सात और छः तेरह और यहाँ पर चौदह विकेट, तो विकेटें भी गिर रही। तो दोनों टीमों के जो मेन विकेट टेकिंग बॉलर्स हैं वो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे और टेक्निकली स्ट्रॉन्ग जो बैट्समैन है वो आपको रन्स करते हुए यहाँ पे दिख जाएंगे। ये हो गया पिच रिपोर्ट। और अभी तक पांचों मैच में तेईस विकेट स्पिनर ने जबकि छत्तीस wicket spin pace attack pace attack निकाल के गए हैं। तो मान के चलो कि स्पिनर्स और पेसर को यहाँ पे इक्वल एडवांटेज है, किसी को भी ज़्यादा फेवरेट फेवर यहाँ पे नहीं मिलता, दोनों को सम्मान मिलता है। गैल ग्लैडिएटर्स प्लेइंग इलेवन की बात करें तो कुशल मेंडिस और थनुका डबारे, ये प्लेयर है ना दोस्तों इंप्रेस किया है। सेकंड इनिंग में, सेकंड मैच में सत्तर किया और यहाँ पे देखिए एक में छत्तीस करके आ रहे हैं और ओवरऑल अट्ठारह का इनका केवल एवरेज है lanka premier league में, लेकिन as a trump card use करना चाहते हो तो डेफिनेटली कर सकते हो। कुशल मेंडिस ठीक ठाक परफॉर्मेंस दिया इन्होंने, अभी तक दो बढ़िया इनिंग खेल चुके हैं, ये भी इंपॉर्टेंट रहे। कैप की बढ़िया चॉइस, थर्टी सेवन के एवरेज से lanka premier league में रन स्कोरिंग कर चुके हैं। लहीरू उडारा एक मैच में फोर्टी फाइव, सेकंड मैच से फ्लॉप हो गए, लेकिन ये इंपॉर्टेंट बल्लेबाज है। सोलह का एवरेज है केवल lanka premier league में, लेकिन ट्रम्प कार्ड अगर आपको कुछ यूज करना है तो आप लहीरू उडारा को ट्राई कर सकते हो। आजम खान केवल सिंगल डिजिट स्कोर कर पाए चार इनिंग्स जो खेली उसमें, मतलब अभी तक कोई ज़्यादा खास परफॉर्मेंस नहीं देखने को मिला है। इससे पहले जो जितने भी सीजन खेले lanka premier league में वहाँ पे परफॉर्मेंस बढ़िया रहा है और थर्टी का इनका एवरेज रहा है। इसके बाद इफ्तिकार अहमद, देखिए बैटिंग में तो कुछ किया नहीं इन्होंने, फर्स्ट मैच में छः किया था, फिर जीरो, फिर दो और फिर जीरो, लेकिन बॉलिंग करवा के जा रहे हैं, वहाँ से विकेट निकाल के दे रहे हैं, तो ये थोड़ा सा रिस्क फैक्टर है इनको ड्रॉप करने का। अगर बॉलिंग करने आगे दो ओवर के लगभग बॉलिंग कर दिया तो विकेट इनको डेफिनेटली मिलता है। और अब तक देखिए इन्होंने जो ओवर्स डाले, सात ओवर डाले हैं और ये पाँच विकेट निकाल चुके हैं। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाते हैं बॉलिंग सेक्स, बॉलिंग करते हैं उस कंडीशन में, लेकिन बैटिंग में कोई ज़्यादा खास परफॉर्मेंस इनका रहा नहीं है। नवानिंदु फर्नांडो है, बैटिंग में लाजवाब परफॉर्मेंस दिया है, लास्ट मैच में हाफ सेंचुरीज भी जड़ा था। टॉप ऑर्डर इनका कंटिन्यू फ्लॉप कर हो रहा है, तो नवानिंदु फर्नांडो वो कहीं पर भी आ रहे हैं तो बैटिंग में परफॉर्मेंस आपको दे के जा रहे हैं। इमाद वासिम बैटिंग का थोड़ा बहुत मौका मिलता है लास्ट में हिटिंग करने का पाँच सात गेंदों पे, तो वहाँ पे रन्स करवा के चले जाते हैं और चार ओवर कंप्लीट, वहाँ पे एक आधा विकेट भी इनको मिल रहा है, तो एक बढ़िया कैप बीसी की चॉइस रहेंगे। लक्षण संदाकन भैया, मैंने बताया था विकेट टेकिंग बॉलर है, चार ओवर डाले दो विकेट निकाल के दिए। फर्स्ट मैच में केवल दो ही ओवर करवाए गए थे, तो ये हर बॉलर से देखने को मिला है। एक जेफरी वंदर से है जो कि फर्स्ट मैच में खेले थे तो उनसे केवल दो ही ओवर करवाए गए, लेकिन सेकंड मैच खेला तो पूरे चार ओवर कंप्लीट डाले और फिर वो भी दो विकेट निकाल के गए। सेम सिचुएशन यहाँ पे लक्षण संदाकन के साथ भी हुआ है भाई, ठीक है। फर्स्ट मैच में केवल दो ओवर, सेकंड मैच में चार ओवर करवाए गए और दो विकेट निकाल के दिए। तो ये विकेट टेकिंग बॉलर है, संदाकन हो गए, चाइनामैन गेंदबाज है, इसके अलावा जेफरी वंदर से हो गए, वो भी विकेट टेकिंग है, तो इन पे आप थोड़ा सा ज़्यादा फोकस कीजिएगा। नुआन प्रदीप कंटिन्यू दो दो विकेट निकाल के आ रहे थे, लेकिन लास्ट वाले मैच में विकेट नहीं निकाल पाए। नुआन थुसारा हर मैच में एक दो एक दो विकेट निकाल के दिए और वहाब रियाज एक दो मैच में दो दो विकेट है, दो मैच में कोई विकेट नहीं है, लेकिन फिर भी wicket taking bowler, left arm pacer है तो इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो इनके विकेट टेकिंग बॉलर्स, ये जो पांच बॉलर्स हैं ना दोस्तों, ये आपको लगभग चार चार ओवर कंप्लीट डालते हुए दिखेंगे। तो चारों इंपॉर्टेंट है, मतलब इनका पेस टैग काफ़ी इंपॉर्टेंट है भैया, काफ़ी तगड़ा है। और एक आधा ओवर जो किसी का कम होगा वो आपको इफ्तिकार अहमद डालते हुए दिखेंगे। टॉप ऑर्डर में बैटिंग की बात करें तो डबारे अच्छा कर रहे हैं, कुशल मेंडिस ने अच्छा परफॉर्मेंस किया है, लहिरू डारा केवल एक मैच में परफॉर्मेंस कर पाए हैं, आजम खान कुछ खास परफॉर्मेंस दिया नहीं, इफ्तिकार अहमद बैटिंग में फ्लॉप रहे लेकिन बॉलिंग में एक आधा विकेट निकाल के जा रहे हैं। नवानिंडू फर्नांडो का बैटिंग कन्फर्म नहीं है, लेकिन फिर भी जहाँ भी बैटिंग का मौका मिला तो रन आपको करवा के दे रहे हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर्स जो मैंने आपको बताई वो रहेंगे आपकी team में। बेंच बहुत लंबा है, कोई खेलेगा इन्फॉर्मेशन टेलीग्राम में दे देंगे। बात कर लेते हैं कोलंबो स्टार्स की, लेकिन उससे पहले अगर आपने वीडियो लाइक नहीं किया है तो 500 लाइक का टारगेट है दोस्तों, जल्दी से कंप्लीट कर दीजिएगा। निरोशन डिकवेला, निशान मदुस्का ओपन करने आए थे। निशान मदुस्का पिछले मैच में कोई इंपैक्ट नहीं डाल पाए। निरोशन डिकवेला इंपॉर्टेंट रहेंगे, आपके team में होने चाहिए। साथ में विकेट कीपिंग का बैकअप है तो कैप बीसी भी ट्राई कर सकते हो। ओवरऑल थर्टी ट्वेंटी थ्री का एवरेज lanka premier league में। निशान मदुस्का को जीएल में जरूर से कवर कर लीजिएगा। ओवरऑल देखिए टी ट्वेंटी में थर्टी वन का एवरेज रखते हैं और लास्ट मैचेस की परफॉर्मेंस देखिए, पाँच में से तीन मैच में कंटिन्यू हाफ सेंचुरी लगा के आ रहे हैं डोमेस्टिक लेवल में, तो मेरे ख्याल से बहुत बड़ा पंट पिक आपकी team में बन सकता है। पिछले मैच में हालांकि देखिए एक ही रन करवा के दिया था। इसके बाद नवोद परविथाना बैटिंग और बॉलिंग दोनों से पॉइंट दे सकते हैं क्योंकि ये बॉलिंग भी डाल के जा रहे हैं। पिछले मैच में दो ओवर, उससे पहले चार ओवर कंप्लीट डाल के दिए थे और इससे पहले के जो परफॉर्मेंस है वो आप यहाँ पे देख सकते हो। मेरे को लगता है ये आपकी team में इंपॉर्टेंट रहेगा। बैटिंग से नहीं तो बॉलिंग से, बॉलिंग से नहीं तो बैटिंग से आपको कहीं ना कहीं से पॉइंट दे के जाएगा। लेकिन अब तक बैटिंग जो किया है तीन मैच में कंटिन्यू फ्लॉप जा रहे हैं भैया। lanka premier league में ट्वेंटी सिक्स का एवरेज है। दिनेश चंडीमल इंपॉर्टेंट इतने ज़्यादा नहीं रहे क्योंकि बैटिंग ऊपर नीचे होता रहता है। इसके बाद चरित असलंका इंपैक्ट नहीं डाल पाए इस सीजन में और इसके साथ साथ एंग्लो मैथ्यूज ने पिछले मैच में अच्छा परफॉर्मेंस दिया था, हालांकि उससे पहले कोई ज़्यादा खास परफॉर्मेंस इनका नहीं दिखा था। सेखुकुज प्रसन्ना विकेट टेकिंग बॉलर है, जो विकेटें निकालते हैं तो गुच्छों में विकेटें निकाल के जाएंगे, ये चीज़ ध्यान रखना। और lanka premier league में चौदह मैच में सोलह विकेट हैं। लास्ट के परफॉर्मेंस देखो तो तीन मैच में आपको गुच्छों में विकेटें दिखेंगी लास्ट के भाई, ठीक है। तो ये बहुत बड़ा पंट पिक, लेग ब्रेक गेंदबाजी डालता है Dominic Drakes, wicket taking bowler, death में बॉलिंग डाल के देगा, इंपॉर्टेंट रहेगा, बैटिंग बैकअप भी रहता है। बेनी होवेल सैम यहाँ पे बैटिंग बैकअप रहेगा और साथ में wicket taking bowler. Kasun Rajitha से केवल दो ही ओवर करवाएंगे, लेकिन इस वाले मैच में मेरे को लगता है पूरे चार डाल के देंगे और लगभग आपको दो विकेट के लगभग निकाल के देंगे। ये मेरी सोच है दोस्तों, ये मेरा ओपिनियन है। इसके बाद नवीन उल हक, ये भी विकेट टेकिंग बॉलर है, लेकिन ज़्यादा गुच्छों में विकेटें नहीं निकालें, तीनों मैचेस में एक एक विकेट निकाल के दिया है, ठीक है। ओवरऑल एलपीएल में देखो चौदह मैच में सोलह विकेट है। फर्स्ट बॉलिंग करता है तो इंपॉर्टेंट है, सेकंड इनिंग में शायद छोड़ने का रिस्क ले सकते हो। तो बॉलिंग डिपार्टमेंट इनका भी ठीक है। विकेट टेकिंग बॉलर की बात करें तो प्रसन्ना विकेट टेकिंग है, डोमिनिक ड्रैक्स हो गए, बेनी होवेल, कसुन रंजीता, नवीन उल हक, सारे अच्छे ऑप्शन इनके पास भी अवेलेबल है, ठीक है।
तो अब ये तो हो गया दोस्तों दोनों टीमों की तरफ से प्लेयर वाइज एनालिसिस। अब बात कर लेते हैं हमने स्मॉल लीग के team का भाई। तो सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको बहुत सारे प्लेयर खेलते हुए दिखेंगे, कुशल मेंडिस, निरोशन डिकवेला, आजम खान, दिनेश चांडीमल, एस मधुस्का, ठीक है। यहाँ पे लेकिन इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की बात करें जो फॉर्म वाइज देखें तो कुशल मेंडिस और निरोशन डिकवेला दोनों का विकेट कीपिंग रहता है और साथ में दोनों इंपॉर्टेंट है क्योंकि ओपन करने आएंगे, पावर प्ले में बैटिंग करवा के देंगे तो वहाँ पे बढ़िया हिटिंग करके अच्छे पॉइंट आपको दे सकते हैं। फॉर्म इनका अच्छा चल रहा है तो दोनों को मैंने अपनी team में कवर किया। आजम खान, आजम खान दोस्तों चार मैच खेले, चारों में सिंगल डिजिट स्कोर है तो उस कंडीशन में अपनी team में नहीं कवर कराऊँ। दिनेश चांडीमल को एक आधे ग्रैंड लीग में ट्राई कर लीजिएगा। बैटिंग ऑर्डर कंफर्म नहीं रहता है किस नंबर पे आपको बैटिंग करवा के देंगे, लेकिन एन मधुस्का पिछले मैच में ओपन करने आए थे और इनके लास्ट के चार मैच में देखो तो तीन हाफ सेंचुरीज है डोमेस्टिक मैचेज में, तो ये प्लेयर्स आपके लिए बहुत बड़ा ट्रम्प कार्ड पिक बन सकता है। देखिए कोई ट्राई नहीं कर रहा है, केवल एक परसेंट का सिलेक्शन है इस बंदे का, ठीक है। तो डेफिनेटली आप अपने जीएल में तो ट्राई करना, लेकिन जो, जो रिस्क लवर है वो स्मॉल लीग में भी रख सकते हो। बैटिंग सेक्शन में एंजेलो मैथ्यू रखा है मैंने, लगभग दो ओवर या फिर एक ओवर के लगभग बॉलिंग डाल के देंगे और साथ में बैटिंग पिछले मैच में अच्छा परफॉर्मेंस करके दिया था तो इस वाले मैच में टॉप ऑर्डर में आ सकते हैं। नवानीदू फर्नांडो मैंने अभी के लिए कवर किया क्योंकि दो ओवर डाल के दे रहे हूँ, साथ में बैटिंग बैकअप इनका रहता है, टॉप ऑर्डर में आपको बैटिंग करते हुए दिखेंगे। बैटिंग रहता है सॉरी, और दो या फिर पिछले एक मैच में चार ओवर और उसके बाद वाले मैच में इन्होंने दो ओवर डाल के दिए, लेकिन फिर भी आपकी team में एक बढ़िया चॉइस। अगर रवि बोपारा खेलते हैं मेरी team में रवि बोपारा रहेगा। नीचे चल के मैंने टी अबारे और परवी थाना इन दोनों प्लेयर्स को अपनी team में कवर किया। आप चाहें तो देखिए ऊपर चरित असलंका का भी आपके पास ऑप्शन रहेगा, इनके साथ भी आप जा सकते हो। ऑलराउंड सेक्शन में इमाद वासिम, बैनी होवेल दो ही प्लेयर्स मैंने ट्राई किए। इफ्तिकार को मैंने नहीं रखा है, बैटिंग में बिल्कुल फ्लॉप जा रहे हैं दोस्तों, और इनका जो बॉलिंग डिपार्टमेंट है वो लगभग चार चार ओवर कंप्लीट डालने वाले बॉलर्स हैं। इनमें से किसी दो बॉलर्स का अगर एक एक ओवर कम होता है तो वो फिर दो ओवर्स है ना इफ्तिकार अहमद आपको डाल के दे सकते हैं। ये थोड़ा से चांसेज रहते हैं, लेकिन बैटिंग में कंटिन्यू फ्लॉप गए हैं भाई। अगर आपको रिस्क नहीं लेना तो एन परविथाना जो कि टॉप ऑर्डर में बैटिंग के साथ साथ दो या फिर तीन या फिर चार ओवर की बॉलिंग भी डाल के दे सकते हैं, तो इनके पहले इस पर आपको ट्राई करना पड़ेगा इफ्तिकार अहमद भाई, ठीक है। लेकिन एन परविथाना मेरे एक ट्रम्प कार्ड पिक है, तो मैं इफ्तिकार की जगह पे परविथाना को अपनी team में अभी के लिए कवर करके चलूँ। फर्स्ट बैटिंग करेगा गैल ग्लेडिएटर्स, फिर मैं इफ्तिकार अहमद को अपनी team में रख सकता हूँ। अभी के लिए देखिए इमाद वासिम और बैनी होवेल दोनों का सेम काम है भाई, चार चार ओवर कंप्लीट डाल के देंगे, विकेट टेकिंग बॉलर हैं और साथ में बैटिंग बैकअप रहता है, लास्ट में आके कुछ हिटिंग भी कर सकते हैं। दोनों कैप बीसी की बढ़िया चॉइस रहेंगे। सेखुकुज प्रसन्ना मैं अपनी team में कवर नहीं कर पाया हूँ, लेकिन सेकंड इनिंग में अगर कोलंबो स्टार सीएस का team यानी बॉलिंग करता है तो मेरी team का मस्ट पार्ट रहेगा सेखुकुज प्रसन्ना, ठीक है। नीचे करीम जन्नत खेले नहीं थे और कोई प्लेयर्स भी खेलने वाला है नहीं, और पता नहीं है lanka premier league है, किसी को भी खिला सकते हैं फिर लास्ट टाइम में।
बॉलिंग सेक्शन में नुआन प्रदीप, वहाब रियाज, डोमिनिक ड्रैक्स, ये तीन प्लेयर्स मैंने रखे हैं। तीनों आपको डेथ में बॉलिंग डाल के देंगे, तीनों विकेट टेकिंग है। लेकिन अब नीचे बहुत सारे ऑप्शन आपको दिखेंगे, लेकिन सभी को हम कवर नहीं कर पाएंगे, केवल ग्यारह ही प्लेयर्स हम कवर कर सकते हैं। तो देखिए लक्षण संदाकन, नवीन उलक, नुआन थुसारा, कसुन रणजीता, ये चार जो प्लेयर्स हैं वो बच जाते हैं। चारों विकेट टेकिंग बॉलर है। वैसे कसुन रणजीता फर्स्ट बॉलिंग करेगा यहाँ पे कोलंबो स्टार का team, तो मेरी team का मस्ट पार्ट रहेगा। इस वाले मैच में चार ओवर कंप्लीट डालता हुआ आपको दिखेगा, देख लेना। पिछले मैच में केवल दो ही ओवर डाल के दिए थे और अगर चार ओवर डाल के दिए तो कसुन रणजीता आपको विकेट निकालता हुआ दिखेगा। लगभग मेरे ओपिनियन में दो विकेट आपको निकाल के देगा भाई। लक्षण संदाकन है तो विकेट टेकिंग बॉलर, लेकिन इनको बाहर बिठाया जा सकता है इस वाले मैच में, क्योंकि इनके पास बॉलिंग ऑप्शन बहुत है, सभी को मौका दे रहे हैं तो बाहर बिठा सकते हैं। नुआन तुसारा और नवीन उल हक भी बढ़िया चॉइस है वैसे, लेकिन सभी को कवर नहीं कर सकते। अभी के लिए जो team अपना ये है, जिसमें मैंने कैप्टन कमेंडो कुशल मेंडिस, वाइस कैप्टन निरोशन डिकवेला ट्राई किया है। टी अबारे नुआनिडू फर्नांडो, एन प्रविथाना की जगह पे आप किसी को भी एक को ड्रॉप करके आप यहाँ पे इफ्तिकार अहमद ट्राई कर सकते हो। और केवल तीन ही बैट्समैन अगर आपको ट्राई करने हैं तो इनमें से किसी प्लेयर को जब आप ड्रॉप कर रहे हो ना, तो उसकी जगह पे एक्स्ट्रा बॉलर्स जैसे नुआन थुसारा, कसुन रणजीता, नवीन उल हक, ये जो बॉलर्स हैं इनमें से आप किसी बॉलर्स को ट्राई कर सकते हो। तो अभी के लिए team मेरा ये है, फाइनल team आपको टेलीग्राम में मिल जाएगा, नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है भाई, और सबसे ऊपर जो पिंड कमेंट है वहाँ पर भी आपको लिंक मिलेगा, जाके ज्वाइन कर लीजिएगा। और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो, team बनाने में कुछ हेल्प मिली हो, तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट गाइज। और ये वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।